पूरे हिंदुस्तान में एक मुस्लिम महिला है जो बनी है पाइलट जिसका नाम है अपसा कुरेशी जो खतिब घराने से रखती है आद तो उन्होंने अपने माबाप का नाम रोशन कर दिया है आए देखते हैं यह रिपोर्ट देश में मुस्लिम कुरेशी समाच की पहली लड़की बनी पाइलेट मुंबई दे स्टे मीरा बेहंदर शेतर में रहती है यह पाइलेट बनने वाले लड़की का नाम है अफ्षा कुरेशी इस से पहले भी मुंबई उपनगर गोवनडी की रहने वाली मुस्लिम शाहिन अखलाकान पहले पालिट बन चुकी है पर अब कुरेशी जमाद की पहली रड़की अफशा कुरेशी पालिट बनी है मुस्लिम कुरेशी समाज की वही लड़की है अफशा कुरेशी जो अब पालिट के रूप में जानी जाएंगी जानकालिय के लिए बता दें कि अफशा कुरेशी देश भर के मुस्लिम कुरेशी समाज की ये ऐसी पहली लड़की है जो पालिट बनी है अक्सर सुना और देखा जाता है कि मुस्लिम समाच की महिलाओं या लड़कियों को अभी भी कई तरह की रस्मों और रिवाजों का सामना करना पड़ता है कई लड़कियों की शादियां तो कम उम्र में ही करती जाती है तो वही कहीं-कहीं लड़कियां को एजुकेशन से भी दूर रखने की कोशिश की जाती है। आने वाले सुंदर भवश्ची के लिए शुब कामनाय भी दे रहे हैं। उसके बाद मेरे हाथ में जॉब थी लेकिन मेरे फादर ने मुझे जॉब करने के लिए मना किये तो मैंने कुछ नया करने का सोचा। और उस वक में बहुत व्लोग्स लेक्ती थी एवियेशन रिलेटेड़ तो उस चीज ने मुझे पाइलेट बढ़नी के लिए इंस्पार किया। मैं मेरे वतन की हर लड़की से यही अपील करूँगी कि वह आगे पढ़नी की चाह रखे और अपने अर्मानों को ना दबाए और अपने पैरेंस से डिसकस करें ताकि उनके पैरेंस उनको आगे उनकी रिस्पेक्टिव फील में सपोर्ट कर सके। मुझे बद्फकर है मेरे बेटी पे कि उसने अपना देश सुना और अपने देश में आके वह पाइलेट करना चाहती है। वैसे तो हिंदुस्तान की सबसे पहली मेला गुंजन सकसेना पाइलेट है अपसा कुरेशी के लिए एक शेर याद आता है। परो को खोल जमाना उडान देखता है जमी पे बैट क्या आसमान देखता है। मैं सलाम काजी इंडिया आस के लिए।